नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल aur study पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम प्रतिशत निकालना सीखने वाले हैं। जी हाँ, प्रतिशत। जी हाँ, आप जितने भी डेली लाइफ में यूज करते हैं percentage का, सारी डाउट्स क्लियर होने वाली है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले पहले क्वेश्चन को देखते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। तो मान लीजिए कि आप कहीं भी बाजार में जाते हैं, एक जीन्स पैंट खरीदते हैं, तो उस जीन्स पैंट का मूल्य है तेरह सौ पचास रुपये और उस पर क्या है, अठारह परसेंट ऑफ है। आप कहीं भी जाते हैं, कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो उस पर कुछ percentage होता है, ऑफ होता है। तो हम कैसे पता करेंगे कि कितना परसेंट ऑफ है तो कितने रुपए का हमको छूट मिलेगा और इस जो जीन्स है कितने रुपए का हमको मिल सकता है। तो बहुत ही आसान तरीका से बताने वाला हूं, तो वीडियो पे बने रहिए। यहाँ पर देख सकते हैं तेरह सौ पचास रुपये का कोई जीन्स है, उस पर क्या है, अठारह परसेंट ऑफ है। तो कितने रुपए में हमको जीन्स पड़ेगा, तो आपको निकालने के लिए करना क्या है, तेरह सौ पचास का अठारह परसेंट निकालना है सबसे पहले। तो लिखेंगे यहाँ पे तेरह सौ पचास का है, का का मतलब होता है गुना, यहाँ पर अठारह परसेंट है तो अठारह लिख देंगे, परसेंट के चिन्ह को नहीं लिखेंगे। क्या करेंगे, अठारह के बट्टे में परसेंट के चिन्ह के बदले सौ लगा देंगे, यानी परसेंट के चिन्ह को गायब करेंगे, बट्टे में सौ लगा देंगे। अब इससे क्या होगा कि अब हम कटाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर में एक जीरो से नीचे में एक जीरो कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, इन दोनों का गुना करेंगे, एक सौ पैंतीस का गुना करेंगे अठारह में तो कितना हो जाएगा, तो अठारह पंजे नब्बे का जीरो, हारसिन नौ, हारसिन हो गया नौ। उसके बाद अठारह का गुना करेंगे तीन में तो अठारह तीन चौवन, चौवन में नौ जोड़ेंगे तो तिरसठ, तिरसठ का तीन, हारसिन छः, फिर अठारह का गुना करेंगे एक में तो अठारह, और अठारह में छः जोड़ देंगे तो आपका चौबीस हो जाएगा। बटे में क्या है, यहाँ पर दस बच गया है क्योंकि एक जीरो कट गया है। अब चौबीस सौ दस, चौबीस सौ तीस में आपको दस से भाग करना है तो चौबीस सौ तीस आपको लिख लेना है, दस से भाग करना है, दस पर जीरो की संख्या कितना है, एक है, तो आपको दाहिने तरफ से एक अंक छोड़ के यहाँ पर पॉइंट बैठा देना है, यानी दो सौ तिरालीस रुपये आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। आंसर कैसे होगा, क्योंकि तेरह सौ पचास का अठारह परसेंट जो होगा तो दो सौ तिरालीस रुपये होगा, यह आपको दो सौ तिरालीस रुपये percentage निकल कर आ गया। यानी जब तेरह सौ पचास रुपये का जीन्स है, अठारह परसेंट ऑफ है, तो दो सौ तिरालीस रुपये का हमको ऑफ यानी छूट मिल रहा है। तो ये जीन्स पैंट हमको कितना रुपए में पड़ेगा यह कैसे निकालेंगे, तो करना क्या है, जो भी जीन्स का मूल्य है वो लिख लेना है।
उसके बाद जितना रुपए छूट मिल रहा है उसको घटा लेना है, दो सौ तिरालीस रुपये घटा लेना है। जीरो में से तीन नहीं घटेगा तो इसमें से कहाँ से लेंगे, दस में से तीन गया सात, यहाँ पर चार बच गया, चार में से चार गया जीरो, तीन में से दो गया एक और ये वाला एक, यानी ग्यारह सौ सात रुपये का ये जीन्स पैंट हमको पड़ेगा, जो कि तेरह सौ पचास रुपये प्रिंट दे रखा है। आई होप कि आपको पहले क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आइए एक और क्वेश्चन देखते हैं। यदि जीन्स का मूल्य सात सौ रुपये हो और उस पर ये जो हो सात सौ रुपये मूल्य हो गया और उस पर यहाँ पर चालीस परसेंट ऑफ हो, तो जीन्स हमको कितना में पड़ेगा? या यहाँ पर सात सौ रुपये के कोई शर्ट ले रहे हैं, शर्ट टी शर्ट ले रहे हैं, शर्ट ले रहे हैं, तो वो कितना का पड़ेगा, यही आपको निकालना है। तो सात सौ का हम सबसे पहले क्या करेंगे, चालीस परसेंट निकालेंगे। इससे फायदा क्या होगा कि हमको कितने रुपए का छूट मिल रहा है ना, यह पता चल जाएगा। तो निकालना बहुत ही आसान तरीका है और एक ट्रिक बताता हूँ, इस ट्रिक को भी ध्यान में रखिएगा। सात सौ का चालीस परसेंट निकालना है तो सात सौ लिख देना है, गुना करना है चालीस से, बाटा में कुछ भी नहीं लिखना है। चलिए मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। अब यहाँ पर गुना करेंगे, सात का गुना करेंगे चार में, सात चौक अट्ठाईस, ये दो जीरो ये एक जीरो लिख देना है, यानी तीन जीरो यहाँ पर लिख देना है। अब यहाँ पर मैंने बट्टे में सौ नहीं लिखा है, तो आपको पता होगा कि जब सौ से डिवाइड करते हैं किसी भी संख्या में तो दाहिने तरफ से सौ में जीरो की संख्या कितना होती है, दो होती है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एक बार, यहाँ पर मान लीजिए यहाँ पर सौ लिख दिया, परसेंटेज को चिन्ह को गायब किया, चालीस बटे सौ लिख दिया। अब यहाँ पर सौ से डिवाइड करेंगे तो नीचे दो जीरो है, तो इसमें क्या करेंगे, एक दो संख्या छोड़कर दाहिने तरफ से पॉइंट बैठा देते हैं, यानी दो सौ अस्सी रुपये का हमको छूट मिल जाता है। तो ये सौ ना लिखकर हम डायरेक्ट क्या करेंगे, यहाँ पर गुना करेंगे और दो अंक छोड़ के पॉइंट बैठा देंगे। यह कंसेप्ट आपको याद रहना चाहिए। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। तो दो सौ अस्सी रुपये क्या है, तो हमारा छूट है, दो सौ अस्सी रुपये छूट है। तो सात सौ रुपये का जीन्स हमको कितने रुपए में पड़ेगा, तो हम क्या करेंगे, सात सौ रुपये में से ये दो सौ अस्सी जो होगा हम घटा लेंगे। चलिए घटा लेते हैं, जीरो में से जीरो गया जीरो, जीरो में से आठ नहीं घटेगा तो इसमें से कहार से लेंगे, तो ये हो जाएगा दस, दस में से आठ गया दो, यहाँ पर बच गया छः, छः में से दो गया तो चार, यानी टोटल चार सौ बीस रुपये का ये जीन्स हमको पड़ेगा। आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा और इसी तरीका से जीन्स का मूल्य निकाला जाता है। आइए एक और क्वेश्चन लेते हैं। मान लीजिए कि कोई आप किताब खरीदने जाते हैं, कोई बुक खरीदने जाते हैं और उस बुक का प्राइस कितना है, तो बुक का प्राइस है चार सौ तीस रुपये।
और उस पर ऑफ कितना है, तो ऑफ है यहाँ पर अठारह परसेंट क्या है, उस पर ऑफ है। अठारह परसेंट क्या है, ऑफ है। चार सौ तीस रुपये का बुक है, तो कितने रुपए ऑफ है और कितने रुपए में चार सौ तीस रुपये का बुक हमको प्राप्त हो जाएगा, यह निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले चार सौ तीस का अठारह परसेंट निकालेंगे। तो चलिए निकाल लेते हैं। चार सौ तीस का अठारह परसेंट, तो परसेंट का मतलब होता है बट्टे में सौ, तो हम सौ नहीं लिखेंगे, हम ट्रिक यूज करेंगे लास्ट में। तो सबसे पहले क्या करेंगे, अठारह का गुना करेंगे चार सौ तीस में, तो अठारह में जीरो से गुना करेंगे तो जीरो, अठारह में तीन से गुना करेंगे तो अठारह तीन चौवन, चौवन के चार हो जाएगा हासिल पाँच, और फिर अठारह का गुना करेंगे चार में तो बहत्तर, और बहत्तर और हासिल है पाँच, तो हो जाएगा कितना सतहत्तर। यानी यहाँ पर जो है गुणनफल हमारा सात हज़ार सात सौ चालीस आ गया, लेकिन हमने बट्टे में सौ नहीं लिखा है, तो सौ से डिवाइड करेंगे तो सौ में जीरो की संख्या दो होती है, यानी दाहिने तरफ से एक अंक दो अंक छोड़ के यहाँ पर पॉइंट बैठा देंगे, यानी सतहत्तर रुपये का हमको छूट मिल रहा है, सतहत्तर रुपये चालीस पैसे का छूट मिल रहा है। तो बुक है चार सौ तीस रुपये का, इतने रुपए का छूट मिल रहा है, तो कितने रुपए हमको देना होगा, करेक्ट कितना रुपए देना होगा, यह हमको निकालना है। तो चलिए क्या करेंगे, चार सौ तीस रुपये में से इसको हम घटा लेंगे। तो कैसे घटाते हैं, चार सौ तीस लिखेंगे, पॉइंट के बाद डबल जीरो लिखेंगे। क्यों लिखा हूँ पॉइंट के बाद डबल जीरो, यहाँ पर पता चल जाएगा। घटाना है सत्तर पॉइंट चालीस, तो सबसे पहले पॉइंट के सामने आपको पॉइंट देना है, यह घटाने का नियम होता है। पॉइंट के दाहिने क्या है, चालीस है, पॉइंट के बाएं साइड क्या है, सतहत्तर है। अब आपको घटाना है तो जीरो में से जीरो घटाएंगे जीरो, जीरो में से चार नहीं घटेगा तो इसमें से एक हासिल लेंगे तो ये भी तो है जीरो। सबसे पहले तीन में से एक हासिल लेंगे इसमें तो ये हो जाएगा दस, फिर दस में से एक हासिल लेंगे इसमें तो ये हो जाएगा दस, ये हो जाएगा नौ। तो दस में से चार गया छः, दशमलव के सामने दशमलव दे देना है। यहाँ पर नौ बच गया क्योंकि इसमें से किसमें चला गया है, नौ में से सात गया दो, यहाँ पर दो बच गया, दो में से सात नहीं घटेगा तो इसमें से कहाँ से लेंगे तो ये हो जाएगा बारह, बारह में से सात गया पाँच, और इसमें से एक हासिल इसमें लिए हैं तो यहाँ पर बच गया तीन, यानी तीन सौ बावन रुपये साठ पैसे का आपको ये जो होगा बुक पड़ेगा। ये बुक जो होगा आपको तीन सौ बावन रुपये साठ पैसे का पड़ेगा। इसी तरीक़ा से डिस्काउंट निकाला जाता है और कितने रुपए का प्रोडक्ट है आपको पता चल गया। सबसे पहले छूट निकालेंगे, उसके बाद जो प्राइस होगा उसमें से जो छूट है उसको घटा लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। इसी तरीक़ा से आप किसी भी कोई भी प्रोडक्ट का कितना हो छूट हो तो आप निकाल सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद।
तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा। उससे क्या फ़ायदा होगा कि जब भी मैं इस तरह का न्यू वीडियो अपलोड करूंगा उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आपकी तैयारी चलती रहेगी। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।